मैंने अपने बेटे जोजो के लिए इस रूम में अलमारी और बिस्तर लगाया है, लेकिन मेरे बेटे जोजो को इस रूम में स्टडी टेबल और बुक शेल्फ भी चाहिए, लेकिन इस रूम में इतनी जगह नहीं है जिस वजह से इसकी सभी किताबें बिस्तर पर ही पड़ी रहती हैं। इन किताबों को बिस्तर पर पड़ी हुई देखकर जोजो गुस्से में आकर कहता है।
पापा, तुमने ये कैसा रूम बना दिया है? इस रूम को देखकर मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, इसलिए मैं अपने फ्रेंड को बुलाकर इस रूम को खाली करके इसे दोबारा डिजाइन करवाता हूँ। तुम डिजाइनर के पैसे दे देना।
अब हम छत में एसी लगाकर इस कोने में एक अलमारी बनाएंगे जिसमें इसके कपड़े रखे जाएंगे। खिड़की के आगे रेक लगाएंगे जिसमें इसके किताबें और खिलौने रखेंगे। इसके आगे स्टील के डंडों से स्क्वायर साइज का स्ट्रक्चर बनाएंगे। इसके ऊपर प्लाई लगाकर शानदार मुलायम गद्दा लगा देंगे। बिस्तर के नीचे तीन दराज लगाएंगे जिसमें इसके अंडर गारमेंट्स और कॉमिक्स रखी जाएंगे। गेट के पास एक रेक और बनाएंगे जिसमें इसकी पेंटिंग और इसके खेल का सामान रखेंगे। इस कोने में टेबल लगाएंगे जिस पर यह लैपटॉप चलाएगा। इसके ऊपर दीवार पर दो प्लाई लगाकर इन पर इसके पढ़ने की किताबें रखेंगे। अब आप भी इस रूम के नज़ारे को देखकर बताऊं ये रूम कैसा है।